Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी JSA यानी जे Job Safety Analysis. इसके बारे में मैंने आपको कल बता दिया था, पर आज जो मैं बताऊंगी वो है JSA किसके लिए, work at heights के लिए। JSA for work at heights, ठीक है। मतलब Job Safety Analysis हम कैसे करें जब हम वर्क करने जा रहे हो हाइट पे, ठीक है। अब मान लीजिए आपको हाइट पर वर्क करने जाना है तो आपको अपने पूरे बॉडी प्रोटेक्शन का ध्यान रखना होगा, ठीक है। अब हाइट पर वर्क कर रहे हैं तो जिस भी चीज़ पर आप वर्क कर रहे हैं उसकी सारी चीज़ें अवेलेबल है मान लिया, पर उनकी चेकिंग करना कि ये लैडर जो है ये पुरानी तो नहीं है, कितनी लैडर वहाँ पे एग्जैक्टली लगेंगी। ऐसा नहीं हो कि एक लैडर दो लैडर लगेंगी तो एक ही लैडर से काम चला रहे हैं जैसे भी है, ठीक है। गार्डरेल्स नहीं लगी हुई हैं, सोचा थोड़ा सा ही काम है तुरंत करके आ जाएंगे, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो JSA जब हम बनाते हैं वही सारी चीज़ें मेंटेन की जाती हैं वहाँ पे, और उसके बाद work at heights का JSA हम बना सकते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या है, हमें सारी चीज़ें चेक करनी होंगी, जो भी सामान हम यूज़ कर रहे हैं वो किस कंडीशन में है, उसके बाद जितना सामान हमें चाहिए work at height के लिए क्या वो अवेलेबल है। आप जो भी हार्नेस यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो अच्छी कंडीशन में है क्या, सच में जब वो अगर बाय चांस वो फॉल होता है, वहाँ से गिर जाता है, तो क्या वो हार्नेस जो है वो उसका वेट ले पाएगी। ऐसा तो नहीं वो जैसे गिरा हवा में झूल गया और हार्नेस जो है वो टूट गई, तो उसकी कंडीशन भी देखनी है वो किस तरीके से है, ठीक है। ऐसा तो नहीं वो बहुत पुरानी है तो वो इतना वेट ही ना ले पाए। तो ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं JSA के टाइम पे। Job Safety Analysis, उसमें हर छोटी चीज़ एनालाइज करनी होती है जिसकी वजह से कोई एक्सीडेंट ना हो जाए, ठीक है। इसीलिए इसको JSA बोला गया है, Job Safety Analysis. अब देखिए ये जो वर्क कर रहे हैं, देखिए अगर हाइट पर है तो इस तरीके से आपकी गार्ड गार्ड रेल जो है वो लगी होनी चाहिए, ठीक है। गार्ड रेल के बाद आपको हार्नेस जो आप पहने हुए हैं वो इस तरीके से होनी चाहिए। अगर आप फॉल हो भी रहे हैं, गिर भी रहे हैं तो नीचे इस तरीके से आप कहीं गिरे तो आपको चोट ना लगने पाए, ठीक है। इस तरीके से आप कोई भी हाइट वर्क कर रहे हैं तो ये सारे इन उसके काम करने के तरीके हैं कि आप इस तरीके से वहाँ अगर वर्क करेंगे तो आपको कोई चोट नहीं लगने पाएगी, ठीक है। तो JSA का मतलब यही है कि कोई भी जॉब हम कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, उसमें कितनी सेफ्टी है पहले ये देखना, रिस्क कितनी है उसको एनालाइज करना, ठीक है, उसके बाद उसको कंट्रोल करना, ठीक है। हैजार्ड कितने हैं उसको देखना, रिस्क को कंट्रोल करना, ये सारी चीज़ें आती हैं JSA में, ठीक है। तो work at height जब भी हम कर रहे हैं तो इस तरीके से हमें प्रिकॉशंस लेने होंगे, प्रिवेंशन लेनी होंगी, तो हम खुद को बचा सकते हैं और Job Safety जो है वो मेंटेन करके रख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या किया गया है कि जो भी वर्क वो कर रहे हैं उसको तरीके से किया जा रहा है, ठीक है।
अगर हम किसी भी काम को अच्छे से करेंगे तो एक्सीडेंट लेवल तो कम होगा ना। अब ये देखिए, अब इनने जो हार्नेस पहनी हुई है वो जहाँ अटैच है उसका तरीका बताया अगर फॉल होते हैं तो, ठीक है। अगर देखिए तीनों स्टेजेस बताए हुए हैं क्या इस तरीके से अगर आप गिरते हैं तो कैसा होगा, इस तरीके से गिरते हैं तो कैसा होगा। तो ये सारी चीज़ें भी उसमें देखी जाती है। ऐसा नहीं कि हार्नेस पहन के कहीं भी कनेक्ट कर दिया और बस काम करना शुरू कर दिया, ऐसा भी नहीं होता। जहाँ भी हम वर्क कर रहे हैं, जो भी वर्क कर रहे हैं, जितनी हाइट पे है उसके अकॉर्डिंग हम जो हार्नेस ले रहे हैं, उस हार्नेस जो है वो जो भी आपने लिया और उसे कनेक्ट कैसे की है वो भी चेक किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तभी आप कर पाएंगे जब आपका JSA अच्छे से मेंटेन होगा, आपको क्या-क्या सामान चाहिए रहेगा, तब आप ये सब चीज़ें ले सकते हैं, ठीक है। लेनियार्ड जो है वो आपको इस तरीके से कनेक्ट करनी होगी, ठीक है। हाइट ऑफ द पर्सन देखना होगा, सेफ्टी डिस्टेंस देखना होगा, ऐसा ना हो कि वो सीधे आके ज़मीन में ही लग जाए उसको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उसमें देखी जाती हैं। देखिए अब क्या होता है, किसी भी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है मान लीजिए, तो वहाँ कैसे मेंटेन की जाता है JSA, ठीक है। तो JSA जो है वहाँ कैसे मेंटेन किया जाता है, ये उसका इस तरीके से मेंटेन किया जाता है। JSA नंबर 3 डला हुआ है ये, ठीक है। अब मान लीजिए कोई भी एक्टिविटी हो रही है वहाँ पे, इलेक्ट्रिकल फिटिंग कर रहे हैं या मान लीजिए कंस्ट्रक्शन चल रहा है या जो भी काम चल रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, पहले हमें ये देखना है कि जो भी पर्सन जा रहा है वो कितनी हाइट पे है, ठीक है। अब अगर स्काफोल्डिंग बांधी हुई है तो उसमें जो लगने वाला मटेरियल है वो किस कंडीशन में है, ऐसा तो नहीं कोई वर्कर उस पर खड़ा हो तो वो टूट जाए, ठीक है। ये सारी चीज़ें देखना। उसके बाद अपन को इंस्पेक्शन किसका करना होगा, जो भी मज़दूर उस पर काम कर रहा है स्काफोल्डिंग पर चढ़ के, तो वो स्काफोल्डिंग जो है वो उसकी कंडीशन अच्छी होनी चाहिए और साथ ही उसको मतलब परमिशन मिलनी चाहिए, अप्रूव्ड होना चाहिए कि हाँ ये सारा मटेरियल आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जब भी वहाँ work at height चल रहा है तो उस एरिया को बैरिकेड कर देना चाहिए, जिससे ऐसा ना हो मान लीजिए वर्कर है काम कर रहा है, वैसे तो केयरफुली कर ही रहा है, अब मान लीजिए उसके हाथ से कोई सामान छूट कर गिर जाए, नीचे से कोई बंदा निकल रहा हो तो उसको लग जाए, तो इसलिए जो भी वर्क चल रहा है उसे एरिया को बैरिकेड कर देना चाहिए। और जो भी आपने स्काफोल्डिंग यूज़ की है उसको क्वालिफाइड इंस्पेक्टर से ही उसका ऑडिट कराया जाए, उसका इंस्पेक्शन कराया जाए, जिससे कि जो भी मटेरियल यूज़ हो रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। क्योंकि स्काफोल्डिंग जब बांधी जाती है तो उसमें जितना भी मटेरियल लगता है वो अगर चेक कर लें, उसके बाद अगर स्काफोल्डिंग ठीक से बंधी होनी चाहिए, ऐसा ना हो कहीं से लूज़ हो जिसकी वजह से एक स्काफोल्डिंग खुलने की वजह से बाकी सारी भी खुल जाए, तो ये चीज़ पर भी ध्यान देना होता है, ठीक है।
उसके बाद साथ ही जो भी वर्कर वर्क कर रहा है उसको हार्नेस तो पहननी ही पहननी है, साथ ही सारी पीपीईज़ भी कैरी करनी है, पहननी है उसको। ऐसा ना हो कि कोई भी एक चीज़ छूट जाए, हेलमेट ना पहने वो या फिर सेफ्टी शूज़ ना पहना हो, क्योंकि हाइट पे वर्क कर रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम कर रहा है, जो भी मटेरियल वो यूज़ कर रहा है हो सकता है उससे उसकी बॉडी को हार्म हो। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं, तभी आपको JSA जो है इसीलिए मेंटेन किया जाता है जिससे आप देख पाएँ, ठीक है, कि ये चीज़ ऐसी है ऐसी नहीं है। तो इससे क्या आप इजीली चेक कर सकते हैं, कहीं अगर JSA मेंटेन करके रखा है तो आप इजीली चेक कर पाएंगे ना, इसलिए JSA Job Safety Analysis की जाती है, ठीक है। उसका वीकली इंस्पेक्शन होना चाहिए, ठीक है, जो भी सामान आप यूज़ कर रहे हैं, कैरी कर रहे हैं स्काफोल्डिंग के लिए, ठीक है, और स्काफ टैग लगे होने चाहिए सारी स्काफोल्डिंग पे। इस तरीके से आप अपनी जो वर्क प्लेस है उसको ठीक से मेंटेन करके रख सकते हैं सेफ्टी के साथ। तो आज ये मैंने आपको JSA बताया work at height के लिए, ठीक है। तो आप इस तरीके से JSA मेंटेन करेंगे अपने work at height के लिए। JSA का मतलब यही होता है, कोई भी वर्क आप करने जा रहे हैं तो उसको पहले एनालाइज कर लेना, उसके हज़ार्ड देख लेना और उसकी रिस्क आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें पॉइंट आउट करना ही JSA का वर्क है, ठीक है। JSA अब सेफ्टी डिपार्टमेंट के थ्रू ही किया जाता है, जो भी वहाँ का इंजीनियर है वो उसे करेगा चेक, वहाँ के ऑफिसर चेक करेंगे। तो ये था JSA at work at height, ठीक है। So thank you.